हेलो फ्रेंज कुस्तुरत तुचा की चाहत हर किशी को होती है फिर वो चाहे मेला हो या पुरुस लेकिन फ्रेंज आसकल की भागत और वड़ी जिंदकी तनाव और पदूसर के का लोग पाग अपनी तुचा का बिलकुल भी ध्यान नहीं रख पाते जिसके का चैरे पे प्रे पर प्रेंटेशन भी कहा जाता है यह निशान पड़े या छोटे कैसे भी हो सकते हैं आज की वीडियो में मैं आपको दो ऐसी एक रेमेडी यूज करके अपने फेस पर होने वाली जाहिया प्रेंटेशन को बहुत ही जल्दी रिमूब कर सकते हैं उससे पहले आप लोगों स तो आज ये सब्सक्राइब कर लें और उसके बगल में छोटी सी घंटी होगी उसे भी चरोड़ दवा दें इसके लिए आपको चलिए एक पटेटो और लेना है हमको थोड़ा सा वाटर पटेटो को हमें बीच में से कट कर लेना है कुछ इस तरीके से और फिर हमें इस वाल से दस मिनट तक करनी है और इसके बाद इसे लगा कर छोड़ देना है और 10 मिनट वाद अपने फेस को वोस करने है फ्रेंड्स ये वाली रेमेडी आपको दिन में दो से तीन वार अप्टाई करनी है अगर आप साथ दिन लगातार इस्तिमाल करते हैं तो आपकी चाहिया प् में चाहिए तीन बाउंड और उसमें लेना है हाफ टेबिल स्पून हनी मतलब सहर सहर में एंटिवाटिक पपटी सोती है यह हमारे फेसिव एक्टेरिया को डिमूब करता है और इसमें हमें एड करना है वन टेबिल स्पून एलोगा जेल मैं यहां पर यह रेडिमेट तो आप वो भी इस्तिमाल कर सकते हैं फिर इन दौरा को अच्छी तरीके से मिला लेना है और मिलाकर दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है फिर दस मिनट बाद इस पेस्ट को आपको अपने फेस्ट पर एप्लाई करना है और 5-6 मिनट के लिए सरकूलर मौसम में मसाज करने के बाद 10 मिनट के लिए इसे ऐसे ही लगा कर छोड़ देना है जब यह पेस्ट वासर ड्राई होने लगे तो आपको नॉर्मल वाटर से बौस करना है यह नुस्का भी आपको दिन में दो से तीन वार एप्लाई करना है फ्रेंस अगर आप इनमेंसे को भी एक नुस्का ट्राई करते हैं तो साथ दिन के अंदर आपकी जो भी जाया है प्रिगनेंटेशन है वह पूरी तरीके से रिमूब हो जाएगी तो फ्रेंस आप इनमेंसे को भी एक रेमेडी जरूर ट्राई कीजिएगा और अपने एक्सपीरेंस कमेंट की द्वारा में साथ जरूर शेयर दिनको